हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज फिर से कुछ छोटी छोटी टिप देखते हैं जो कि हमारे किचन में हमारे हर कदम पे ये टिप हमारे साथ होती है। और ये छोटी छोटी टिप हमें पता हो ना तो हमारे किचन में हमारे सामने कोई मुश्किल आ ही नहीं सकती है। यूँ चुटकियों में हम अपनी मुश्किलों का हल ढूंढ लेते हैं। और ये टिप हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी होता है। होती तो ये बहुत छोटी छोटी टिप है, लेकिन इस छोटी छोटी टिप की वजह से हमारा कई काम ख़राब हो जाता है। तो आज हम जानेंगे अपने किचन में कि कौन सी ये छोटी छोटी टिप हमारे काम की है। लेकिन फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फिर देखते हैं कि ये कौन सी टिप है और ये टिप हमारे किचन में हमारी कैसे हेल्प कर सकती है।
जब भी आप सूजी से कोई रेसिपी बनाते हैं तो आप इसी तरह सूजी को डालें, पानी डाला, जो भी डालना है, दही डाला या फिर जो कुछ भी बना रहे हैं तो आप एकदम से इसे पानी डालकर घोल करके और मत बनाया कीजिए, क्योंकि सूजी को फूलने के लिए टाइम चाहिए होता है। तो आपको सबसे पहले सूजी में जो कुछ भी मिलाना है, जैसा कि मैंने दही मिलाया, पानी मिलाया, और इस तरह आपको थोड़ा सा इसे घोल करके इसे रेस्ट पे रखना है। आप इसे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे ढककर ज़रूर रखिए। आप रेस्ट पे रखेंगे ना, तब आप देखेंगे कि सूजी अच्छी तरह फूल जाती है। और उसके बाद आपको जो कोई भी रेसिपी बनानी हो, वो रेस-, रेसिपी अगर आप बनाते हैं तो आपकी रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट बन करके तैयार होती है। तो आप इस टिप को ट्राई करके देखें।
चलिए बढ़ते हैं अपनी दूसरी टिप की तरफ। तो मेरी दूसरी टिप है कि जब भी हम लड्डू बनाने के लिए गोंद फ्राई करते हैं तो गोंद को फ्राई करते वक्त आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपका तेल बिल्कुल अच्छी तरह गर्म होना चाहिए, क्योंकि जब तेल आपका अच्छी तरह गर्म होगा तभी आपका गोंद अच्छी तरह फूलेगा। अगर गोंद आपका नहीं फूलेगा तो आप इसका लड्डू बनाएंगे, यानी कि आप इसे अगर लड्डू में डालेंगे तो आप देखेंगे कि ये दांतों के नीचे चिपक जाता है। तो जब भी आप लड्डू बनाने के लिए गोंद का इस्तेमाल कर रहे हैं और इसे फ्राई कर रहे हैं तो इसे हमेशा पहले हाई फ्लेम पे अपने घी को गर्म कर लीजिए और फिर इसे फ्राई कीजिए। फ्राई करते वक्त आप अपने फ्लेम को मीडियम कर लीजिए और फिर थोड़ा-थोड़ा डाल करके इकट्ठा आपको बहुत ज़्यादा अपने गोंद को नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा एक-एक मुट्ठी डाल करके इसे अच्छी तरह चला चला करके आपको फ्राई करना है। इस तरह अगर आप फ्राई करेंगे तो जब आप इसे क्रश करेंगे, यानी कि जब आप इसे मसलेंगे, तब आप देखेंगे कि ये अच्छी तरह क्रश भी हो जाएगा और ये आपके दांतों के नीचे बिल्कुल
चिपकेगा नहीं और इसका लड्डू बनेगा तो वो लड्डू आपके दांतों के नीचे बिल्कुल ही नहीं चिपकेगा। तो अब से आप अगर गोंद फ्राई करें तो इस छोटी सी टिप को आप ध्यान में रख करके अगर गोंद फ्राई करेंगे तो आपकी जो भी रेसिपी बनानी है वो रेसिपी आपकी बहुत ही परफेक्ट बनेगी। तो चलिए बढ़ते हैं अगली टिप की तरफ। तो मेरी अगली टिप है कि जब भी हम मेथी का भुजिया, मेथी आलू का भुजिया बनाते हैं तो हम क्या करते हैं कि आलू और मेथी सबको साथ में डाल देते हैं। ऐसा करने से होता ये है कि मेथी का जो पत्ता है वो बहुत ज़्यादा बिल्कुल भुन जाता है और वो ना एक जले सी उसमें स्मेल सी आने लगती है और एक करवाहट सी भी आने लगती है। तो आप ना अपने मेथी के पत्ते को बिल्कुल जब भी भुजिया में या किसी भी सब्ज़ी में डाल रहे हैं तो उसे ज़्यादा भूनिए मत। ज़्यादा अगर नहीं भूनेंगे तो उसका टेस्ट अच्छा आएगा, यानी कि मेथी का टेस्ट आपको मिलेगा। तो जब आलू को आप थोड़ा सा भून लीजिए पहले और जब ये अधपका सा हो जाए तब आप इसमें मेथी का पत्ता डालिए। तब आप देखेंगे ना कि आपका आलू का मेथी वाला भुजिया बहुत ही टेस्टी होगा।
अगर आपको मेरी ये छोटी छोटी टिप पसंद आती हो तो प्लीज़ एक लाइक करें, अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें।
और आप अगर पहले डाल देंगे तो फिर मेथी का पत्ते का पता बिल्कुल नहीं चलता है।
और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाएं।
तो।
और मेरी ऐसी और भी छोटी छोटी किचन टिप देखने के लिए आप मेरे चैनल पे बने रहिए। तो मिलेंगे फिर से, बाय बाय।